ओम शांति। 14 दिसंबर 2021 की साकार मुरली से Homework. आज रूहानी उस्ताद हमें युक्तियां बता रहे हैं कि सत्संग के द्वारा तुम्हें सचखंड में जाना है। सत्संग है सत्य बाप का संग और सचखंड है शांति धाम और सुख धाम। आज सचखंड में जाने के लिए आज हम गुण लेंगे सत्यता का और स्वमान लेंगे मैं संपूर्ण पवित्र आत्मा हूँ, और चिंतन लेंगे निश्चय बुद्धि आत्मा की विशेषताएं क्या होती हैं। सत्यता, सत्यता का फाउंडेशन है पवित्रता। अगर हम अपने सत्य स्वरूप में स्थित होकर सत्य बाप की याद में रहेंगे तो सर्व प्राप्तियों का चुंबक बन जाएंगे। आज इस गुण का स्वरूप बनने का अभ्यास करेंगे, क्योंकि ये एक गुण बहुत सारी विशेषताओं को ले आएगा। क्योंकि सत्यता से स्वच्छता आती है और स्वच्छता से अलौकिकता आएगी, अलौकिकता से श्रेष्ठता आएगी, श्रेष्ठता से हमारे अंदर दिव्यता आएगी। तो इसी तरह एक गुण बहुत सारी विशेषताओं को हमारे अंदर ले आएगा। आज का जो स्वमान है, मैं संपूर्ण पवित्र आत्मा हूँ, इसके लिए आज हम अटेंशन देंगे याद की यात्रा के ऊपर, बेहद के वैराग्य के ऊपर और बाबा की श्रीमत और निश्चय के ऊपर। आज बाबा ने कहा कि तुम्हें श्वासों श्वास बाप को याद करना है और श्वासों श्वास बाप को याद करने के साथ साथ बाबा ने कहा घर गृहस्थ में रहते हुए, काम काज करते हुए बुद्धि से बाबा की याद होती रहे, अर्थात बुद्धि बाबा की तरफ लगी रहे और नौकरी करते हुए स्वदर्शन चक्र फिरता रहे। इसी तरह याद करने की विधियां आज युक्तियां बाबा ने बताई है। तो याद की यात्रा में रहने का आज अभ्यास करेंगे। दूसरा, बेहद का वैराग्य रखना है, क्योंकि संपूर्ण बनना है तो वैराग्य भी ज़रूरी है। तो साधनों को यूज़ करते हुए अपने ध्यान देना है, मेरी साधना इसमें मर्ज ना, वह साधना मेरी इसमें छूट ना जाए, क्योंकि साधनों के आधार पर मेरी साधना ना हो। तो इसके लिए एक बार गुलजार दादी ने कहा, अगर साधनों के अधीन हो जाते हो तो ये साधन एक दिन तुम्हें पुरानी दुनिया में ले जाएंगे। और दूसरी, आज जो बाबा ने साधनों के आधार पर वैराग्य की बात करी तो उसके लिए बाबा ने ध्यान दिलाया, ये इस दुनिया में बस थोड़े रोज हैं, hear no evil see no evil, सब मरे पड़े हैं, ये दुनिया कब्रिस्तान है। इसके लिए आज हम याद रखेंगे कि जब विष्णु जी सागर के ऊपर लेटे हैं तो शेषनाग को अधीन किया हुआ है और एक की स्मृति में है। तो इस दुनिया में रहते हुए बाबा की याद में रहेंगे तो हम इस दुनिया को देखते हुए भी नहीं देखेंगे, अर्थात विकारों रूपी सांप को जीत लेंगे। और फिर लक्ष्मी पाँव दबा रही है, अर्थात सफलता हमारे पाँव चूमेगी। तो इस विजन को सामने रखते हुए आज इस दुनिया में रहते किसी की तरफ आकर्षित नहीं होना। श्रीमत की जो बात बताई है कि बाबा ने कहा कि ये अंतिम जन्म है, मृत्यु लोक है और इस समय तुम्हें गृहस्थ में रहते एक बाप की श्रीमत पर चलना है, अर्थात श्रीमत दी घर गृहस्थ में रहते पवित्र रहना है। तो ये निश्चय रहे कि हम किसके सम्मुख बैठे हैं, किसके संग बैठे हैं। हमें बाप मिला है जो हमें पढ़ाई पढ़ाकर ऊंच पद प्राप्त करा रहा है। तो इसी तरह इस श्रीमत पर चलकर हम संपूर्ण पवित्र बनने का लक्ष्य रखेंगे और निश्चय बुद्धि बनेंगे, तब ही हम संपूर्ण पवित्र बन करके बाबा से पूरा वर्षा ले सकेंगे। ओम शांति।